हरियाणा के बाद Rahul Gandhi के साथ होगा महाराष्ट्र में बड़ा खेला। महाराष्ट्र में देवेंद्र फडणवीस और uddhav thackeray साथ लड़ेंगे चुनाव। महाराष्ट्र में चुनाव से पहले रामदास कदम का बड़ा दावा, uddhav thackeray के संपर्क में थे देवेंद्र फडणवीस। नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं the news और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव का औपचारिक ऐलान भले ही अभी तक ना हुआ हो, लेकिन सियासी सरगर्मियां तेज हो चुकी है। Congress सत्ता में वापसी के लिए बेताब नजर आ रही है, तो वहीं BJP अपने सियासी वर्चस्व को बचाए रखने की जद्दोजहद में जुटी हुई है। इस बीच आपको बता दें कि शिंदे गुट के वरिष्ठ नेता रामदास कदम ने बड़ा दावा कर दिया है। उनका कहना है कि देवेंद्र फडणवीस जो है वो uddhav thackeray के संपर्क में थे। दरअसल ये दावा जो है उनका वो 2019 के विधानसभा चुनाव के नतीजों के बाद का है, जहां पर वो ये कह रहे हैं कि देवेंद्र फडणवीस ने एक दो बार नहीं बल्कि 20 से 25 बार uddhav thackeray से संपर्क किया था। जो दरवाजे चर्चा और बातचीत के बंद किए गए थे वो BJP की तरफ से नहीं किए गए थे, बल्कि खुद uddhav thackeray की ओर से किए गए थे। uddhav thackeray Congress के साथ गठबंधन करना चाहते थे, शरद पवार के साथ गठबंधन करना चाहते थे और उन्होंने ही ये कहा था, ये निर्णय लिया था कि वो देवेंद्र फडणवीस और BJP के साथ नहीं जाने वाले हैं। अब ऐसे में जो रामदास कदम की ओर से दावा किया गया है ये Congress के माथे में शिकन बढ़ाता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर बात हम हाल ही में संपन्न हुए हरियाणा के चुनावों की करें तो यहां पर Congress को पूरा विश्वास था कि वो हरियाणा में जीत दर्ज करवाएगी और बहुत बड़े मार्जिन के साथ जीत दर्ज करवाएगी। बकायदा 70 सीटों का रिकॉर्ड यहां पर लेकर के Congress चल रही थी, लेकिन 70 सीट तो छोड़िए, Congress के खाते में उसके आधे सीट भी नहीं आई, उनके खाते में 37 सीटें आई हैं। अब ऐसे में कहा यह जा रहा है कि जिस कॉन्फिडेंस के साथ Congress जो है हरियाणा के चुनावी मैदान में उतरी, किसी के साथ उन्होंने गठबंधन नहीं किया, पूरा दमखम दिखा दिया, दमखम लगा दिया, लेकिन ये चीज अब महाराष्ट्र में उन्हें भारी पड़ सकती है और इसी वजह से कहा जा रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि महाराष्ट्र में Rahul Gandhi और Congress के साथ बड़ा खेला हो जाए और uddhav thackeray बाजी पलट दे और वो खुद जाकर के BJP के साथ गठबंधन करके चुनाव लड़ ले, क्योंकि 2019 में ठीक ऐसा ही हुआ था, जहां पर uddhav thackeray ने BJP के साथ मिलकर के चुनाव लड़ा था और ये चुनाव वो जीत भी गए थे। दरअसल आपको बता दें कि शिंदे गुट के वरिष्ठ नेता रामदास कदम ने यह कहा कि देवेंद्र फडणवीस uddhav thackeray के संपर्क में थे। दरअसल साल 2019 के विधानसभा चुनाव के बाद BJP नेता देवेंद्र फडणवीस ने uddhav thackeray से 20 से 25 बार संपर्क किया था, लेकिन Congress में शामिल होने के लिए uddhav thackeray ने बातचीत का दरवाजा खुद ही बंद कर लिया। मैं इसका गवाह हूं, मातोश्री के दरवाजे BJP ने नहीं बल्कि uddhav thackeray ने बंद किए थे। मैं महाराष्ट्र को बताऊंगा कि uddhav thackeray की गंदी राजनीति चल रही है। उन्होंने बाला साहेब के मुख्यमंत्री बनने के विचार को कुचल दिया है। दरअसल अब ये जो दावा किया गया है रामदास कदम की ओर से, उसके बाद महाराष्ट्र की सियासत में भूचाल देखने को मिल रहा है और महाविकास अघाड़ी के जो एक पक्ष है यानी कि Congress पार्टी, उनमें ये बड़ी भगदड़ और टेंशन मचती हुई नजर आ रही है, क्योंकि जाहिर तौर पर साल के अंत तक महाराष्ट्र में विधानसभा के चुनाव होने हैं और उससे पहले Congress पार्टी को हरियाणा से बड़ा झटका लगा है और इसी उम्मीद में Congress पार्टी अभी तक उनके जख्म भरे भी नहीं है। और अब ये महाराष्ट्र से खबर सामने आ रही है जहां पर ये संभावना जताई जा रही है कि कहीं ऐसा ना हो कि uddhav thackeray एक बार फिर से BJP के संपर्क में आ जाएं और BJP के साथ गठबंधन करके चुनाव लड़े, क्योंकि अगर हम महाविकास अघाड़ी की बात करें तो लगातार Congress हो या फिर शरद पवार का गुट या फिर uddhav thackeray का गुट हो, इनमें सीट शेयरिंग को लेकर के जो है आपसी सहमति नहीं बन पा रही है और इसी वजह से यहां पर पेच फंसा हुआ है। वहीं दूसरी ओर BJP जो है अपने सहयोगी दल यानी कि महायुति के साथ सीट शेयरिंग को लेकर के बाकायदा चर्चा कर रही है और यहां तक कि गृह मंत्री Amit Shah तो कई दफा महाराष्ट्र का दौरा कर चुके हैं और उन्होंने बाकायदा ये कह दिया है कि महाराष्ट्र में सरकार महायुति की बनने जा रही है और क्लियरली ये दावा इस बात को हवा दे रहा है कि BJP की सरकार महाराष्ट्र में बनना तय मानी जा रही है। अब ऐसे में जिस तरीके से uddhav thackeray कई सारे मंचों में कहते हैं कि धोखा जो है देवेंद्र फडणवीस ने दिया है, धोखा उनके साथ BJP ने किया है, तो यह बात पूरी तरीके से गलत साबित हो रही है अगर हम रामदास कदम के इस बयान को सही माने, क्योंकि उन्होंने साफ कहा है कि मैं इस बात का गवाह हूं कि कैसे मातोश्री में बार बार संपर्क करने के लिए देवेंद्र फडणवीस आए थे, एक दो बार नहीं बल्कि 20 से 25 बार यह सिलसिला चला था, लेकिन uddhav thackeray को मुख्यमंत्री बनने की लालसा थी जिसकी वजह से उन्होंने Congress के साथ गठबंधन किया और आज नौबत ये आन पड़ी है कि uddhav thackeray मुख्यमंत्री नहीं है। और सबसे बड़ी मुश्किल की बात तो ये है कि ना तो उनके पास खुद की पार्टी बची है सही सलामत और ना ही अब महाराष्ट्र में वो उम्मीद कि एक बार फिर से Shiv sena अपनी सत्ता बचा पाए या फिर अपनी पार्टी बचा पाए। आपको बता दें कि 10 साल पहले Narendra Modi के प्रधानमंत्री बनने के साथ ही महाराष्ट्र की सियासत में भी बदलाव देखने को मिला। BJP का सियासी कद महाराष्ट्र की राजनीति में तेजी के साथ बढ़ा। 2014 में BJP 122 सीटें जीतकर सबसे बड़ी पार्टी बनी।
इसके बाद 2019 के विधानसभा चुनाव में 105 सीट BJP जीतने में कामयाब रही। BJP ने भले ही अपने दम पर राज्य की सत्ता पर काबिज ना हो सकी हो, लेकिन राज्य में सबसे बड़ी पार्टी बनने का रुतबा हासिल कर लिया था। इससे पहले BJP महाराष्ट्र में छोटे भाई की भूमिका में थी, लेकिन अब बड़े भाई के रोल में है। इसे बचाए रखने की चुनौती साल 2024 के चुनाव में भी BJP के सामने खड़ी हो गई है। Shiv sena और एनसीपी को दो धड़ों में बढ़ जाने के बाद महाराष्ट्र की सियासत बदल गई है। शिंदे की अगुवाई वाली Shiv sena और अजीत पवार के नेतृत्व वाली एनसीपी BJP के साथ खड़ी है और उधर uddhav thackeray की अगुवाई वाली Shiv sena यूबीटी और शरद पवार का जो गुट है वो भी अब Congress के साथ खड़ा नजर आ रहा है। वहीं दूसरी ओर आपको बता दें कि अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने मराठी भाषा को जो है शास्त्रीय भाषा की लिस्ट में शामिल किया है। इसको लेकर के प्रधानमंत्री Narendra Modi ने बड़ा बयान भी दिया है। सुनिए प्रधानमंत्री Modi ने कार्यक्रम में मराठी भाषा को लेकर के क्या कहा।
साथियों, मराठी को क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा मिलने से मराठी भाषा के अध्ययन को बढ़ावा मिलेगा, इसे रिसर्च और साहित्य संग्रह को बढ़ावा मिलेगा। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि भारत की यूनिवर्सिटीज में मराठी भाषा के अध्ययन की सुविधा मिल सकेगी। केंद्र सरकार के फैसले से मराठी भाषा के विकास के लिए काम करने वाले संगठनों, व्यक्तियों और छात्रों का बढ़ावा मिलेगा। इससे शिक्षा और रिसर्च के क्षेत्र में रोजगार के नए अवसर भी बनेंगे। साथियों, आजादी के बाद देश में पहली बार ऐसी सरकार बनी है जो मातृभाषा में पढ़ाई को महत्व देती है। मुझे याद है, मैं बहुत साल पहले एक बार अमेरिका गया तो एक परिवार में मुझे रुकना था और मुझे उस परिवार की एक आदत मेरे मन को छू गई। मूल वो तेलुगु परिवार था, लेकिन उनके घर में नियम था, लाइफ तो अमेरिकन थी, जीवन तो वहीं का था, लेकिन नियम था कि कुछ भी हो जाए शाम को खाना खाते समय टेबल पर परिवार के सब लोग साथ बैठेंगे। और दूसरा था, शाम को खाना खाते समय परिवार का एक भी व्यक्ति तेलुगु भाषा के सिवाय एक भी भाषा बोलेगा नहीं। उसके कारण वहां जो बच्चे पैदा हुए थे वो भी तेलुगु बोल लेते थे। मैंने देखा है, महाराष्ट्रियन परिवार में जाएंगे तो आज भी सहज रूप से आपको मराठी भाषा सुनने को मिलेगी। बाकी लोगों का ऐसा नहीं है, छोड़ देते हैं, फिर उनको हेलो how करने में मजा आ जाता है। साथियों, नई नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के तहत अब मराठी में भी मेडिकल और इंजीनियरिंग की पढ़ाई संभव हुई है।
इतना ही नहीं, मैंने सुप्रीम कोर्ट के जजेस के सामने रिक्वेस्ट की थी। मैंने कहा एक गरीब आदमी आपकी अदालत में आता है और आप उसको अंग्रेजी में जजमेंट देते हैं, वो बेचारा क्या समझेगा, क्या दिया है आपने। और मुझे खुशी है कि आज हमारे जो जजमेंट है उसका जो ऑपरेटिव पार्ट है वो मातृभाषा में दिया जाता है। मराठी में लिखी साइंस, इकोनॉमिक्स, आर्ट, पोएट्री और तमाम विषयों की किताबों की उपलब्ध होती रही है और बढ़ रही है। हमें इस भाषा को व्हीकल ऑफ आइडियाज बनाना है ताकि हमेशा जीवंत बनी रहे। हमारा प्रयास होना चाहिए कि मराठी साहित्य की रचनाएं ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे। मैं चाहता हूं कि मराठी भाषा ग्लोबल ऑडियंस तक पहुंचे।
दरअसल आपको बता दें कि इस दौरान पीएम Modi ने कहा कि मराठी भारत का गौरव है। इस अभूतपूर्व भाषा को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिए जाने पर बधाई। ये सम्मान हमारे देश के इतिहास में मराठी के समृद्ध सांस्कृतिक योगदान को स्वीकार करता है। मराठी हमेशा भारतीय विरासत की आधारशिला रही है और मुझे यकीन है कि शास्त्रीय भाषा का दर्जा मिलने से बहुत से लोग इसे सीखने के लिए प्रेरित होंगे। अब जिस तरीके से केंद्र की Modi सरकार ने यह फैसला लिया है और मराठी भाषा को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया है, तो इसे भी एक बड़े मास्टर स्ट्रोक के तौर पर माना जा रहा है, क्योंकि महाराष्ट्र में चुनाव है और महाराष्ट्र में मराठी भाषा का क्या महत्व है ये मराठा लोग बेहतर जानते हैं। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।